हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों, आज की यह वीडियो सीबीएसई सीटीएट के उन कैंडिडेट्स के लिए है जो 2021 की जनवरी को सीटीएट की जो वो क्वालिफाइड नहीं कर पाए, क्योंकि दोस्तों उन्हें काफ़ी निराशा हुई होगी क्योंकि सीटीएट उनकी एक या दो नंबर से उन्होंने जो है सीटीएट की जो है एग्ज़ाम है वो क्वालिफाइड नहीं कर पाए। उनको इस चीज़ को लेकर काफ़ी दुख भी हुआ होगा कि हमने इतने मेहनत करने के बाद हमारी एक या दो नंबर से हमारी सीटीएट जो है वो क्वालिफाइड नहीं हो पाए। तो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए आज की सबसे बड़ी अपडेट लेकर आए हैं, क्योंकि दोस्तों सीटीएट जो है साल में दो बार एग्ज़ाम कराती है और आप सभी को पता है कि जो सीटीएट की एग्ज़ाम होती है वो दिसंबर और जुलाई के बीच में साल में दो बार होती है। पर यहाँ पर दोस्तों आपकी 2020 में लॉकडाउन के कारण जो है आपकी पूरे साल जो है सीटीएट की एग्ज़ाम नहीं हुई और जो एग्ज़ाम हुई 2021 के अंदर, इसके अंदर आपको जनवरी जो जो 31 जनवरी को आपकी जो है एग्ज़ाम कराएगी। तो इसको लेकर लॉकडाउन को लेकर काफ़ी कैंडिडेट जो है अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर पाए, क्योंकि वो काफ़ी जगहों पे जा नहीं पा रहे थे, कोचिंग कर नहीं पा रहे थे और इसको लेकर जो है उनकी जो है जो सीटीएट किसी कारण जो है वो क्वालिफाइड नहीं कर पाए। यहाँ पर दोस्तों सीटीएट की दो पेपर कराई जाती है साल के अंदर और दोस्तों जिन कैंडिडेट्स का 2021 के जनवरी में सीटीएट क्वालिफाइड नहीं हो पाया या किसी कारण उनकी जो है नंबर कम आए, तो उन सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है, जो मैं आपको इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। जैसा कि दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि 2019 के अंदर सीटीएट की दो पेपर कराए जाते हैं और 2021 के अंदर भी जो है पेपर वन पेपर टू हुआ। अब यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए सीटीएट की जो है बम्पर वैकेंसी फिर से आने वाली है, या कह लीजिए उसके लिए फिर से एग्ज़ाम आने वाली है। तो उन सभी कैंडिडेट्स को फिर से मेहनत अपनी फिर से प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, क्योंकि अब जो है लॉकडाउन पूरी तरह से खुल चुकी है। तो अब उन्हें सीटीएट क्वालिफाइड करने के लिए काफ़ी मेहनत और काफ़ी जो है ट्यूशन्स की भी ज़रूरत पड़ेगी और वो जाकर जो है इंस्टीट्यूट्स में वो जाकर कोचिंग भी कर सकते हैं। तो इसको लेकर जिन कैंडिडेट्स की जो है क्वालिफाइड नहीं हो पाई है उन सभी के लिए सीटीएट ने फिर से आपको एक दोबारा मौका 2021 के अंदर मिलने वाला है। दो या तीन महीना अप्रोक्स आपको जो है फिर से सीटीएट की फॉर्म आएगी और उसको आपको फिल भी करना होगा और फॉर्म भी भरना होगा।
तो यहाँ से दोस्तों आप सभी को पता है कि जो पहले सीटेट की जो सर्टिफिकेट थी वो सात साल की मान्यता रहती थी, अब जो सीटेट की जो सर्टिफिकेट हो गई है वो लाइफ टाइम के लिए भी अब वो हो चुकी है। तो यहाँ पर दोस्तों जिन कैंडिडेट का एक या दो नंबर से क्वालिफाइड नहीं हो पाया है उन सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों अब 2021 के अंदर जिन कैंडिडेट का क्वालिफाइड नहीं हो पाया है, लगभग 10 से 12 लाख कैंडिडेट का जो सीटीएट क्वालिफाइड नहीं हो पाया है, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। क्योंकि जो सीटीएट की एग्ज़ाम है दोबारा कब से होगी 2021 के अंदर मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। बने रहिएगा हमारे चैनल study zone के साथ, क्योंकि सीटीएट की हर छोटी या बड़ी अपडेट सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर की जाती है। अगर फिर भी किसी तरह का कन्फ्यूज़न या कोई भी क्यूरीज है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको सीटीएट की मार्कशीट डाउनलोड करनी है तो डिजी लॉकर से जाकर आप जो गूगल प्ले स्टोर पे ऐप है उसे डाउनलोड कर कर जो है आप अपने मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं 2021 जनवरी वाली, और आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो सीटेट की एग्ज़ाम है वो आपको 2021 के जुलाई के अंदर आपको देखने को मिल सकती है इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन, क्योंकि सीबीएसई सीटेट की जो सूत्रों से मान्यता जो आ रही है वो पता चल रहा है कि जुलाई के अंदर जो है सीटीएट की फिर से एक बार 2021 के अंदर जो है एग्ज़ाम होने वाली है, और जो इसकी फॉर्म फिल डेट होगी आपकी मई के अंदर जो है आपको जो है इस बार जो है फॉर्म फिलअप के लिए आवेदन स्टार्ट कर दिया जाएगा। और इसमें जो कैंडिडेट जो अप्रोक्स पेपर वन और पेपर टू में साढ़े छः छः लाख जो कैंडिडेट है वो क्वालिफाइड हो चुके हैं, उन्हें भी अपने सीटीएट की मई के अंदर जो पेपर आ रहा है उसमें भी उनको शामिल होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों उन्हें पता चलना चाहिए कि अब जो उनकी सर्टिफिकेट है वो लाइफ टाइम हो चुकी है। पर दोस्तों उन्हें ये एग्ज़ाम से पता चलेगा कि हमारी जो लेवल है वो क्या हो गई है। मान लीजिए किसी कैंडिडेट की 93 आई है तो अब वो अप्रोक्स अपनी टारगेट मान के चलें कि ये जो है मेरी 96 आनी चाहिए इस बार मैंने अगर सीटेट का एग्ज़ाम दिया तो। और उनकी जो है जो है एक लेवल भी हाई होगी और काफ़ी जो है उनकी नॉलेज भी जो डीपली जो है इंक्रीज़ होगी। तो इसलिए दोस्तों जिन कैंडिडेट्स का जो सीटेट क्वालिफाइड हो गया है वो इसे छोड़े नहीं, वो भी इस फॉर्म में फिल करें और जो है अपनी जो है बेहतर प्रदर्शन इस पर दिखाएं। तो आप सभी को निराशा होना नहीं है दोस्तों, आपकी जो है दो या तीन महीने के अंदर जो है आपकी फिर से सीटीएट की जो है बम्पर वैकेंसी आ जाएगी और फिर से आपकी जो है प्रिपरेशन काफ़ी तैयारी रखें, क्योंकि दोस्तों पिछले बार तो चलिए लॉकडाउन के चलते आपकी प्रिपरेशन में काफ़ी जो है कमी हो गई, पर इस बार जो है आपकी सीटेट की एग्ज़ाम में आपकी किसी तरह की नहीं। इस बार दोस्तों जिन कैंडिडेट का क्वालिफाइड नहीं हो पाया है वो सारे कैंडिडेट इस बार जो है सीटेट क्वालिफाइड कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी अपडेट आ रही थी जो मैंने आपको दे दिया। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया है। पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और जिन कैंडिडेट ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सीटीएट की या टीचर भर्ती से जुड़ी हुई जो भी अपडेट आती है सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक शेयर की जाती है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।